हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम चर्चा करेंगे जो अभी 2021 में भारत की जो सर्वोच नागरिक सम्मान है जिनमें पदम विभूशन, पदम भूशन और पदम श्री सम्मिलित हैं ठीक है यह तीन पूरुसकार जो दिये जाते हैं इनके के बारे में आपको पता होगा तो इन पर हम चर्चा नहीं करेंगे क्या होते हैं आपको पता है कि जब अपने छेत्र में सर्वोच कारी लोग करते हैं हर छेत्र में चाहे वो साहित्य हो चाहे विज्ञान हो या कला हो कुछ भी हो ठीक है तो उसमे पुरुस्कार दीये जाते हैं क्रिकट व्गर इसमें जो भी अपने झेत्रों में जो एक करते हैं उनको पुरुस्कार कीए जाते हैं तो अभी हम पढ़ेंगे कि कला के चेत्र में इस साल 2021 में किन्किन कलाकारों को न्यक्साइन नवाजा गया है आपके लिए महत्पूर्ण है आपके एक्जाम में भी एक कोश्चन पूछे जा सकते हैं ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए सबसे पहले है पदम विभूशन पदम विभूशन देखिए जो पदम विभूशन जो पुरुसकार है वो सुदर्शन साहू को मिला है उड़ीशा के हैं श्री शुदर्शन साहू उड़ीशा के रहने वाले हैं और मुर्तिकार हैं इनको यह पुरुसकार दिया गया है पदम विभूशन और पदम विभूशन दिया गया पदम विभूशन पुरुसकार मिले तो है कि कल्या के छेत्र में किसी को नहीं मिले हैं तो उनको हम नहीं जानेंगे मूर्तिकार हैं अब देख लिए पदम श्री पुरुसकार किसको किसको मिले पदम श्री पुरुसकार पदम विभूशन हो गया पदम श्री हो गया और पदम विभूशन आर्ट के छेत्र में नहीं मिले और छेत्रों में मिले हैं जिनसे हमें मतलब नहीं है तो पहली तो हैं दुलारी देवी दुलारी देवी ये बिहार की है और मिथिला पेंटिंग में काम करती है मिथिला पे दूसरी है दूसरे है नारायर देवनाद यह कॉमिक्स कार्टुनिस्ट है ठीक है कॉमिक्स में कार्टून कॉमिक्स कार्टूनिस्ट वेस्ट बंगाल के हैं कार्टूनिस्ट ठीक है तीसरे हैं भूरी देवी हैं भूरी देवी पिथोरा आर्ट मध्यप्रदेश की हैं पिथोरा आर्ट मध्यप्रदेश की रहने वाली है ठीक तो पदम विभूशन सी सुदर्शन साहू उडिसा के हैं मुर्तिकार इनको मिला पदम शरी इन तीन लोगों को मिला है दुलारी देवी नारायन देवनात और भूरी देवी 2021 में है ठीक है 2021 में इन लोग को पुरुसकार मिला है जन्वरी नाम याद कर लेजेगा ठीक है अब चलिए इनके बारे में थोड़ा थोड़ा आप लोगों को बता देते हैं जान लेते हैं कि काहे में लोग कैसे काम ख़ते हैं तो सुदर्शन साहू को बेजान पत्थरों को उकेर कर पौराडिक कथाओं को सजीव सी दिखने वाली मूर् अपनी मूर्तियाओ केरते हैं और इनकी मूर्तियाँ देखेंगे आप पिक्चर में देख सकते हैं तो इस तरीके से लगता है जैसे पौराडिक कथाओं जो है सजीवता लिये हुए हैं इत्व पताय लग आखों के सामने दिखाई पड़ने लगती इस तरीके से ये काम करत अपनी कला के लिए 1988 में पदमश्री से भी नवाजा जा चुका है पदमश्री पुरुषकार इन्हें मिला था और सुदर्चन ने 1977 में पूरी में क्राफ्ट म्यूजियम इस्थापित किया था ठीक है इसके बाद इन्होंने 1991 में भूनेसर में उरीशा सरकात के साथ मिलकर एक आर्ट एंड क्राफ्ट कॉलेज इस्थापित किया था जहां में पत्थरों, लकडियों और फाइवर ग्लास को जानदार लगने वाली मूर्तियां बदलने में काम करते थे मतलब कला सिखाते थे यहां पर जो कार्ड एंड क्राफ्ट कॉलेज जो इन्होंने भूनेसर उरीशा सरकार के साथ मिलकर 1991 में स्थापित किया था वहां पर पत्थरों, लकडियों और फाइवर से यह मूर्तियां बनाते थे बनाना सिखाते थे वहां पर बच्चों को सुदर्शन साहू का जन 11 मार्च 1949 को उरीशा के पुरी में हुआ था ठीक है, 11 मार्च इनका जन 11 मार्च 1949 उरीशा के पुरी में हुआ था पुरी में हुआ था इनका जन 1949 और सुदर्शन साहू प्रसिद्ध मूर्थिकार है आपको मैंने बता दिया है मूर्थिकार के रूप में जाने जते हैं उनकी बनाई हुए कलाकृतियां देश-विदेश में भी प्रसिद्ध है ठीक है और यह 82 साल के इतना आप जान लीजिए यह मूर्थिकार है पत्थर में काम करते हैं पौराडिक कथाओं पर आधारित जो है मूर्थियां यह करते हैं जन मिनका निस सोन तालिस में उडिशा के पुरी में हुआ था बैयासी बैयासी साल के यह है ठीक है ठीक है तो यह तो था पदम भूशड इनको पदम भी भूशड मिला है पदम भूशड कलाकारों में से मैं आर्ट के छेतर में नहीं दिया गया है दूसरा ही पदम श्री के बारे में दुलारी देवी यह बिहार की रहने वाली है ठीक है बिहार के मधुबनी जिले के राजनगर में छोटे से गाउं राटी की रहने वाली है दुलारी देवी को मिथला पेंटिंग के लिए पदमश्री सम्मान से सम्मानित किया गया मिथिला पेंटिंग के लिए और इनके कला कॉसल की चर्चा जो है कला जगत की नामचीन पत्र पत्रिकाओं तक में होती है 54 वर्षी दुलारी देवी की संगर्स घाता जो इनकी जीवन का जो संगर्स है वो प्रेडिना दायक है और बारा साल की उम्में इनकी शादी हो गई थी और साथ साल के बाद मतलब इनका जो है कुछ भी इनके कुछ एक्सिडेंट बगारा कुछ इनकी जिन्दगी में एक्सिडेंटल कुछ हुआ था तो उस वज़े से ये ससुराल छोड़के अपने माईके में रहने लगी थी और यहीं पर ही ये लोगों के घरों में अपने पालन पोषण अपने पालन के लिए घरों में जाड़ू पोचा करती थी और जीविका चलाने के लिए उसके बाद धीरे धीरे वहीं पर ये काम करते करते मिथिला पेंटिंग की नामचीन का लाकार है करपूरी देवी के बारे में मैंने चैनल पर वीडियों मेरा पड़ा है अप देख सकते हैं करपूरी देवी के बारे में बताया थे की मिघ्ञार कार थी, उन्हें के घर में जड़ू कोछा करती थी और वहीं से ही इन्होंने करकूरी देवी का साथ पाकत मिथिला पेंटिंग के छेतर में अपनी अलग पहचान बनाई थी तो दुलारी देवी को मिथिला पेंटिंग के लिए पदमश्री पुरुसकार से नवारी उसके बाद दूसरे हैं नारायन देवनाथ नारायन देवनाथ ठीक है तो यह जो है भारतिये कॉमिक्स कलाकार लेखक के रूप में जाने जाते हैं और इनका जन्म जो है वह 21 नवंबर 1925 को वेश्ट बंगाल में हुआ था 1925 को इनका जन्म वेश्ट बंगाल में हुआ था ठीक है और यह जो है लोगप्रिय बंगाली कॉमिक स्क्रिप्ट के निर्म आता है ठीक है तो यह पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था पश्चिम बंगाल और इन्होंने कुछ इनकी कॉमिक्स के नाम है हांडा भोंडा 1962 में यह इन्होंने लिखी थी बटुल दा ग्रेट 1965 में इनकी यह कॉमिक्स लिखी गई थी और नौन्टे फोनेट 1969 में ठीक है तो बंगाली भासा की स्क्रिप्ट लिखने के लिए जाने जाते हैं और और यह जो इनकी यह कॉमिक्स थी हांग हांडा फोंडा तो यह जो है यह इनकी कॉमिस की जो इस रंखला थी यह वाली यह लोग काफी लंबे समय तक लंबे समय तक चलने वाली कॉमिक्स का रिकॉर्ड इनके पास मतलब इसका रिकॉर्ड इनके पास रहा है लंबे समय तक यह कॉमिक्स चली थ भूरी बाई ठीक भूरी बाई पदम श्री याद रखियेगा पदम श्री पूरसकर भूरी बाई और ये पिथोरा आर्ट के लिए इनको जानी जाती है इसलिए इनको ये सम्मान से नवाजा गया है मध्य प्रदेश की रहने वागी है भूरी बाई एक भारतिय भील कलाकार है पिटोला गाउं में इनका जन्म हुआ था और ये जो पिटोला मध्य प्रदेश में जाबुआ जिले का एक गाउं है ठीक है भूरी भाई भारत के सबसे बड़े आदिवासी समुह भीलों के समुदाए से हैं और इस बार इन्हें 2021 में भारत के चौथे सर्वोचिनागरिक सम्मान परम पदम्श्री से सम्मानित किया गया है और इस बार इन्हें 2021 में भारत के सर्वोचिनागरिक सम्मान परम्श्री से सम्मानित किया गया है इन्होंने मध्य प्रदेश सरकार सिखर सम्मान था कलाकारों को दिये गए सर्वोच राजिकिये सम्मान से कई पुरुसकार जीते हैं भूरी बाई इस समय भोपाल में आदिवासी लोककला अकादमी में कलाकार के तोर पर काम करती हैं और वहां पर बैक्चो को सिखाती भी है इनके चित्रों में जंगल, जानवर, भील, देवी, देवताएं, अन्नागार, जुपडियां, हाट, उत्सव, नरत्य कथाओं, सही भील जीवन के प्रतेक पहलुकों इन्होंने इसमें बनाया है भुरीबाई जो है मलब परामपरिक तोर पर जो यह कला थी उसके साथ साथ इन्हों ने शमकालीन कला को भी इसमें जोड़ दिया है कंटमपरियी मालब कला के साथ पहली बहली कलाकार है जिन्होंने कागज और कैन्वास पर भी काम किया है क्योंकि जो पिथौरा आर्ट है वो दिवाल पर ही की जाती, जैसे मिथिला ठीक मैं वर किसी विसेश्त कामना ओपु आध बनाई जाती थी और ये नेचुरल कलर ये लोग अपने आप बनाते थे उन्हीं रंगों से तरह तरह के रंगों को बनाकर दिवाल पर ये बनाया जाता था पिथवरार ठीक है और बाकी आप ज़्यादा इनके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा अलग से में इन कलाकारों के बारे में आपको बता दूंगी अगर आप जानना चाहते हैं तो ये कलाकार हो गए पदम विभूशन और पदम श्री ठीक है ये जो है आर्ट में कला से सम्मंधित कलाकारों को मिले हैं इनके नाम आप देख लीजेगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अभी तक के लिए इतना है